Serengeti Migration को हम डिस्कस करें, एक चीज़ ज़हन में रखिए कि there is a difference between a dispersal of animals and a migration of animals. Dispersal में जो एनिमल्स हैं जब वो डिस्पर्स होते हैं, किसी जगह जाते हैं, तो वो एक परमानेंट जो है वो उस जगह को अपना मस्कन बना लेते हैं। लेकिन जो माइग्रेशन है it's back and forth movement है, it's a seasonal movement, it's a periodic movement. वो जाएंगे आएंगे, दोबारा एक सर्कुलर जो है वो मोशन के बाद या एक ख़ास जो है वक्त के बाद दोबारा अपने असल मस्कन की तरफ जो है वो आ जाएंगे। तो ये जो Serengeti Migration है जो कि तंजानिया और कीनिया के एक उस जो है वो पंद्रह हज़ार किलोमीटर स्क्वायर के जो नेशनल पार्क के अंदर फैली हुई क्लॉकवाइज माइग्रेशन है, it is considered as one of the tenth wonders of natural world. यानी कि जो कुदरती जो जानवरों की दुनिया है उसमें ये जो है वो एक वंडर ऑफ इवेंट है और ग्रेटेस्ट वाइल्ड लाइफ शोज हैं ऑन the earth. यानी कि वाइल्ड लाइफ उनको कोई डायरेक्ट नहीं कर रहा, उन वाइल्ड एनिमल्स को कोई इंसान उनको डायरेक्ट नहीं कर रहा, नेचर जो है उनकी इंस्टिंक्ट्स जो हैं, जो उनकी बायोलॉजिकल क्लॉक्स हैं, जो उसके इर्द गिर्द का माहौल है, वो उसको जो है उसकी इंस्टिंक्ट्स को जो है स्टिमुलेट करता है कि अब उसने जो है वो माइग्रेट करना है। It is one of the best events in Tanzania to witness. मैंने इससे पहले भी आपको बताया कि ये जो माइग्रेशन है, सेरेंगेटी एनिमल्स की माइग्रेशन है, इसके ऊपर बेशुमार डॉक्यूमेंट्रीज बनती हैं, इसके ऊपर बेशुमार जो वाइल्ड लाइफ के फोटोग्राफर्स हैं उनकी one of the favourite place है, लोग कैंपिंग करते हैं, टूरिस्ट जो हैं वो वहाँ पे बहुत ज़्यादा जाते हैं, बहुत ज़्यादा जो इन जानवरों के मुतल्लिक इल्म हासिल हुआ है वो वहाँ पे रह कर और जो है वो इनकी जो है हैबिट्स को, इनके बिहेवियर को जो है वो देख कर उसके बाद जो है वो बहुत सारी मालूमात जो है जमा की हैं। और ये एक बड़ा जो है वो इंस्पायरिंग जो है लाइफ का इवेंट है और बहुत एक्सपेंसिव और कॉम्प्लेक्स इकोसिस्टम के ऊपर फैला हुआ है। लेकिन ये सारे का सारा जो एक माइग्रेशन का फिनोमेना है जो बहुत कॉम्प्लेक्स है, इसको जो है स्टिमुलेट कौन कर रहा है, इसका जो डोमिनेंट फैक्टर क्या है वो है रेनफॉल। क्योंकि जहाँ जहाँ बारिश होगी ये जो हिस्सा है दर हकीकत मोस्टली जो प्लेन है वो ड्राई है, तो जहाँ जहाँ बारिश होती है ये बड़े बड़े जानवर अपनी खुराक की तलाश में, अपने सर्वाइवल के लिए, ज़िंदा रहने के लिए जो है वहाँ वहाँ माइग्रेट करते जाते हैं। लेकिन जो है वो इस माइग्रेशन के दौरान जो है उन्होंने बहुत सारी जो है वो दरियाओं में से भी गुजरना है, उन्होंने कहीं पहाड़ियों के ऊपर से भी गुजरना है, उन्हें जो है बहुत से प्रीडेटर्स जो हैं जो वहाँ पे पाए जाते हैं उनसे भी ख़तरा है, उनसे भी बचना है। तो जो है ये सेरेंगेटी जो है वो migration one of the wonderful phenomena है नेचुरल वर्ल्ड का जो हम देखते हैं। अब इस Serengeti Migration में जो सबसे इम्पॉर्टेंट जो एनिमल्स जो है वो मूवमेंट है वो वाइल्ड बीस्ट की जो है वो मूवमेंट है। ये यहाँ पे हम देख सकते हैं ऊपर वाली पिक्चर में जो है वो वाइल्ड बीस्ट जो हैं अंगुलेट्स, इनको जो है वो दिखाया गया और साथ में जो है वो उसका एक न्यू बॉर्न बेबी जो है वो है। इसके अलावा जो है इसमें जेब्राज हैं, स्मॉलर नंबर्स जो है वो ग्रांट गजाल्स का है। ग्रांट गजाल्स जो है वो अपने बच्चों के साथ ये जो है वो आपको पिक्चर में नज़र आ रहा है। थॉमसन्स गजाल है, ईलैंड और इम्पालास जो हैं वो मूव करते हैं और ये एक एनुअल पैटर्न है और एनुअल पैटर्न जो है वो प्रिडिक्टेबल है, यानी इस रास्ते से जाना है, यहाँ जाना है, मई जून में यहाँ पहुँचना है, अप्रैल में यहाँ पहुँचना है, दिसंबर में यहाँ पहुँचना है, तो हर मंथ में वो कहाँ और कहाँ पर पाए जाएंगे, उन्हें क्या चीज़ मिलेगी, किस तरह से जो है उनको मुख्तलिफ़ ख़तरों का सामना होगा, ये सारे का सारा जो है वो प्रिडिक्टेबल है। और ये कॉन्स्टेंटली जो है वो जो नए जो ग्रेजिंग एरियाज़ हैं, फ्रेश ग्रास है, उसको जो है वो एक्सप्लोर कर रहे होते हैं। प्लस जो है वो बेटर क्वालिटी ऑफ जो है वो वाटर उनको जो है वो मिल रहा होता है। अब ये इकोसिस्टम चल कैसा रहा है? ये इकोसिस्टम जहाँ जहाँ से ये एनिमल्स गुजर रहे हैं वहाँ वहाँ से घास खाते जा रहे हैं, आगे चलते जा रहे हैं। अब वहाँ पे जब एनिमल्स होंगे तो चूँकि ये बड़े एनिमल्स हैं और हज़ारों लाखों की तादाद के अंदर जा रहे हैं, तो बहुत सारा जो है वो उनके फीसेस और जो है वो वेस्ट मटेरियल बॉडी से जो सॉलिड वेस्ट है वो उस ज़मीन पे गिर रहा है। वो एक जो है वो फर्टिलाइज़र के तौर पर जो है वो उस ज़मीन को मिल रहा है और ग्रासेस जो है जैसे ही मॉइस्चर उनको मिलेगा वहाँ पे दोबारा ग्रास जो है वो आ जाएगी। पहले जो ग्रास खाली है वो वहाँ पे ख़त्म हो गई है, थोड़ा आगे बढ़ गए हैं, पूरे का पूरा जो है वो रिवर आगे बढ़ गया है, फिर यहाँ पीछे घास जो है वो आ जाएगी। फर्टिलाइज़र भी नेचर ने वहाँ पे रख दिया। तो ये एक क्लॉकवाइज मूवमेंट जो है वो तंजानिया के नॉर्दर्न हिस्से से, कीनिया से होती हुई जो है वो वापस आएगी। प्रिसाइज टाइमिंग है इसकी कि जो है ये एक ख़ास वक्त में यहाँ से यहाँ जो है वो जाना है और एंटायरली डिपेंडेंट है upon the rainfall pattern in each year. अब इसके अंदर जो है वो Serengeti Migration में जो एनिमल्स जो है वो ले रहे हैं, जो हिस्सा लेते हैं, वो कितने हैं, कैसे हैं। इसमें जो लार्जेस्ट एंटीलोप है जो कि शॉर्ट हॉर्न एंटीलोप है, उसे ईलैंड कहते हैं। ज़रा देखिए यहाँ पर ये कॉमन ईलैंड जो है ये है, इसके ऊपर ये जो मार्क्स हैं और इसके ये हॉर्न्स जो हैं शॉर्ट, ये इसकी पहचान है। और तकरीबन ये सेवेंटी टू इंचेस तक जो है वो टॉल होता है। इस तरह वाइल्ड बीस्ट जो है उसको हम जो उसका कॉमन नेम जो है वो गुनू भी है और तकरीबन जो है वो 58 इंचेस जो है वो टॉल होता है। और जो है उसके बाद ऑरेक्स जो एक और एंटीलोप है, ये तकरीबन 50 इंचेस जो है वो टॉल होता है। यहाँ पे जो है ये आप जो है वो देख सकते हैं, इम्पाला जो है वो उसको देख सकते हैं। ये मीडियम साइज़ एंटीलोप है जो कि थर्टी फाइव इंचेस जो है वो टॉल होता है। ये थॉमसन गजाल जो कि साथ में जो है वो उस माइग्रेशन का हिस्सा होता है, आप इसको भी जो है वो देख सकते हैं। इसके अलावा जो है वो हम आ, कुछ और आपको जो है यहाँ पे बताने की कोशिश करेंगे कि ये आ, जो है हमारे पास आ, ये जो वाइल्ड बीस्ट हैं, ये दर हकीकत ये एक जो है वो एंटीलोप है, जिसे जो है वो आप जो कॉमन नेम है जिसे गुनू कहते हैं, ये जो है वो लाखों की तादाद में तकरीबन जो है वो 1.5 टू 1.7 मिलियन जो वाइल्ड बीस्ट हैं ये माइग्रेट करते हैं। तो एक बहुत बड़ी सारी जो है वो एनिमल मूवमेंट जो है वो हमें नज़र आती है। यहाँ पे ज़रा इसकी स्पीशीज़ देखिए और देखिए कि जो है वो यहाँ पे इसमें दो स्पीशीज़ हैं, एक है wild beast, blue wild beast और जो है जो कि जो है वो तंजानिया में पाया जाता है। इसके यहाँ पर जो है वो एक तो आपको लाइंस नज़र आ रही हैं, दूसरी इसकी जो टेल है वो ब्लैक होती है और दूसरा जो है वो ब्लैक वाइल्ड बीस्ट है। ब्लैक वाइल्ड बीस्ट जो है वो लेस जो है वो माइग्रेशन में हिस्सा लेता है। जो ब्लू वाइल्ड बीस्ट है ये बेसिकली जो है वो ज़्यादा नंबर में जो है वो माइग्रेट करता है। इस Serengeti Migration में जो एनिमल्स जो हिस्सा लेते हैं वो रिवर्स को भी क्रॉस करेंगे, प्रीडेटर्स से भी जो है वो बचेंगे, लेकिन जो न्यूली बॉर्न जो इनके बेबीज़ होते हैं, क्लब्स होते हैं, उनके जो है प्रेडेटर्स की नज़र उनके ऊपर होती है कि वो उनको कैसे जो है वो खाएं। क्योंकि वो इकोसिस्टम है जो है प्राइमरी कंज्यूमर्स भी वहाँ पर हैं जो कि ये एंटीलोप्स और डिफरेंट इनके एंटीलोप्स की किस्में हैं जो कि इस माइग्रेशन में हिस्सा ले रही है। नंबर इनका डिफरेंट होगा, सबसे लार्जेस्ट नंबर जो है वो उस ब्लू वाइल्ड बीस्ट का है, लेकिन उसके साथ साथ जो कार्निवोर वहाँ पे रहते हैं, जो बिग कैट्स वहाँ पे रहती हैं, वो इनके ऊपर डिपेंडेंट है अपने सर्वाइवल के लिए। तो इस तरह जो है एक कॉम्प्लेक्स इकोसिस्टम एक बड़ा खूबसूरत सारा जो है वो नज़ारा पेश करता है, जो कि जानवर जो है वो ख़ुद अपनी इंस्टिंक्ट के साथ जो है वो एक क्लॉकवाइज एनुअल मूवमेंट जो है वो शो करते हैं, डिपेंडिंग अपॉन कि कब जो है वो रेनफॉल और किस हिस्से में जो है वो हो रही है, वहाँ पे घास होगा वहाँ पर जाएंगे और जो है वहाँ पर जाकर जो है उससे आगे की तरफ मूव कैसे करेंगे।